लगा हुआ लाखों करोण का काला धन दरसल देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पैसा है उसी दिन मैंने अर्विन जी से कह दिया था अर्विन जी अगला नंबर अब आपका होगा नमस्कार में मुम्मदासीफ और आप देख रहे हैं नेक्स्ट टाइ नियोज लेकिन मनीज सी सोदिया के जेल से बाहर ना आने पर संजे जी जिस तरीके से मोदी सरकार पर हमला पर हो रहा है जिस तरीके से ED और CBI को लेकर मोदी सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं अभी हमार आप देख रहे हैं कि भले ही सुप्रीम कोट से जो फैसला आया कि जरी वाल को तक्ते मिली उनको एक बल मिला लेकिन इसके बावजूद जब उनके दाहिने हाथ इन दिनों राव जेवेनियों कोट से उन्हें अरहत नहीं मिला वो तेहार जिल में है तो सवाल ये है सवी पत्रकार बंदूओं को नमस्कार जिस दिन दिल्ली की विधान सभा में दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी ने कहा था कि देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के दोस्त उनके दोस्त की कंपनी में लगा हुआ लाखों करोण का काला धन दरसल देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पैसा है उसी दिन मैंने अर्विन जी से कह दिया था अर्विन जी अगला नंबर अब आपका होगा ये लोग सारी जतन करेंडे प्रधान मंत्री के भरस्टाचार को दबाने के लिए क्योंकि अर्विन जी ने सिलसलेवार तरीके से बहुती कन्विनसिंग तरीके से एक एक चीज़ परत दरपरत करके दिल्ली की विधान सभा में देश को ये समझाने का प्रयास किया था कि ये जो सारा भ्रस्ताचार का लाखों करोन का काला धन मोधी जी के दोस्त की कंपनी में लगा है ये मोधी जी का पैसा है ये मोधी जी के भ्रस्ताचार का पैसा है लाखों करोन और उसे दिन से दिल्ली के मुख्य मंत्री के खिलाफ अर्विन जी के खिलाफ मोधी जी ने ये साजिस रचना शुरू कर दिया और आज सीबियाई का संबन आ गया केजरिवाल को सीबियाई का संबन भेज रहे मैं आपको बताना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी आपकी सरकार और आप सर से लेके पाउं तक भ्रस्टाचार में डूबे हुए है और अर्विंद केजरिवाल जी की लड़ाई ये सीबियाई का संबन भेजने से रुकेगी नहीं देश के सामने आपके काले कारनामों को उजागर करने का काम अर्विंद जी ने जिसकी सुरुवात दिल्ली की विधान सबा से की है वो जारी रहेगी रुकेगी नहीं पूरे देश में वो अभियान जारी रहेगा सोला तारीक को अर्विंद केजरिवाल को गरिफ्तार करने की अर्विंद केजरिवाल को जेल में डालने की अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ ये बड़ी कारवाई करने की जो साजिस सापने रची है इस साजिस से इस कारवाई से इस अभियान से अर्विंद केजरिवाल की आवाज रुकने वाली नहीं है ये देश के एक एक घर में आवाज पहुँचेगी ये देश के एक एक गाँ में आवाज पहुँचेगी एक एक गली महले में आवाज पहुँचेगी कि आपने लाखो करोड रुपए का काला धन अपने दोस्त की कंपनी में लगाया है और मिलकर भरस्टाचार किया है इसलिए ये आम आदमी पार्टी है ये अर्विंद केजरिवाल है जिस अर्विंद केजरिवाल ने पूरे देश को एक सिच्छा का मॉडल दिया स्वास्त का मॉडल दिया बिजली पानी का मॉडल दिया दिल्ली की जनता के लिए दिन रात परिश्रम किया काम किया देश के लोगों के लिए अपने इंकम टैक्स के कमिस्नर की नौकरी को लात बार के देश और समाज की सेवा करने का संकल्प लेके आगे बढ़े वो अरविंद केजरिवाल है जेनों न तेरा दिन का अंसन रखके भरस्ताचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने का काम किया तो आपकी इस एक नोटिस से अरविंद केजरिवाल की लड़ाई भरस्ताचार के खिलाफ उनकी मोहिम रुकने वाली नहीं है आपके दोस्त के साथ मिलकर जो आपने लाखो करोण का घोटाला किया है उस घोटाले की कहानी तो अब पूरे देश को बताना जरूरी है देश के हर गाओं हर घर हर मुहले में पहुचाना जरूरी है तो मैं सिर्फ यही कहना चाह रहा हूँ कि यह जो एक प्रयास किया गया दिल्ली की विधान सभा में अरविंद केजरिवाल जी के भासर के बाद यह नोटिस से धमकाने का जो प्रयास किया गया है यह गिरिफतारी की जो साजी सरची गई है इस से ना अरविंद केजरिवाल ना आम आदमी पार्टी ना आम आदमी पार्टी का एक भी नेता ना एक भी कार्करता ना जुकने वाले हैं ना डरने वाले हैं केजरिवाल जी पहले भी आप से लड़ते रहे हैं आगे भी लड़ते रहेंगे आपके कोई प्रस्न हो आप पूछ सकते हैं ये तमाम लड़ाईयां ये संगर्स केजरिवाल के उपर तो बहुत सारी मुसीवते आईई, समय समय पे आईई बहुत कारवाईयां हुई इनके खिलाव कभी कभी CBI का छापा दफ्तर पे मार दिया कभी मंत्रियों को गरिफ्तार किया कभी विदायकों को गरिफ्तार किया न दिल्ली की जनता का काम रोका न भ्रस्ट अचार के खिलाफ लड़ाई रोकी और ये लड़ाई जारी रहे देखें ऐसा है कि नोटिस अभी मिली है और सोला तारीक को अर्विंद केजरिवाल जी जाएंगे लेकिन मैंने जैसे आपको कहा कि भरस्टाचार के खिलाफ उनकी लड़ाई नरेंद्र मोदी जी ने जो महा घोटाला किया है अपने दोस्त की कमपनी में लाखो करोड रुपए का ताला धन लगा के उस लड़ाई को कोई अब रोक नहीं पाएगा ये चाहे जितनी नोटिस की धमकी गिरिपतारी की धमकी चाहे जो कुछ भी कर ले लेकिन अब देश के सामने इस महाभरस्ट सरकार के महाभरस्ट प्रदान मंत्री का सच बताने की मुहिम जारी रहेगा प्रदास्त नहीं कर पाएंगे प्रधान मंत्री जी ये सच उनको बरदास्त नहीं होगा मैंने तो पिछले तीन दिनों से बताया किस तरीके से ED की पूरी जूटी कारवाई चल रही है आज अर्विन केजरिवाल को नोटिस आ गया तो क्यों आया क्योंकि बहुत सारी चीजे परत दर परत करके उन्होंने विधान समा में जो भासर दिया था उसमें समझाया था बताया था कि सारा का सारा काला धन नरिंद्र मोदी का पैसा है नरिंद्र मोदी का मोदी की दोस्त की कंपनी में लगा हुआ लाखों करोण का काला धन ये किसी और का नहीं है नरेंद्र मोदी का पैसा है नरेंद्र मोदी का अपनी राजनितिक सत्ता को बचाया रखने के लिए अपनी आर्थिक सत्ता भी नरेंद्र मोदी जी ने खड़ी किये तो यही मामला है और क्या मामला है देखा आपने दर्शुकू संजय जी कितने घुस्से में मूदी सरकार से सवाल पोछ रहा है अब सवाल लाजबी भी है मूदी सरकार जब करती है तो तब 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 अच्छा और लगता जब करनाठेक में हुए भरस्टा चार जो बीजेपी के में नेताओं ने किया उनकी जांच कर वाले थे बिराल सवाल तो खड़ा कर दिया लेकिन इन सब के बीच में क्या वाकई में जवाब मिल पाएगा यह एक बहुत बड़ा सब्सक्राइब आपको क्या लगता है हमें कमेंट कर जुरू बताएगा साथ ही यह बताएगा क्या मोदी सरकार के भरस्टा चारों की जांच को पाएगे देश दुनिया के खबर के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन यूस